नमस्कार दोस्तों, kumar repairing house में स्वागत है आप सभी का। और आज हमारे पास एक ceilling fan का स्टार्टर आया है जिसमें तीनों कनेक्शन वाले तार जल चुका है, एक दूसरे के साथ सट चुका है दोस्तों। तो दोस्तों कम्प्लीटली हम इसकी कनेक्शन करने वाले हैं आज और इसे रिपेयर भी करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आप सभी को पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अंत में। तो चलिए इसमें जितने भी लीड जले हुए हैं सभी को हम निकाल लेंगे बाहर और इसे बाहर करने के बाद दो स्टार्टिंग की और दो रनिंग की जो पॉइंट है दोस्तों उसे भी हम साफ़ सुथरा करके इसमें हम निकाल के देखनी है और उसमें कनेक्शन करने के बाद इसकी टेस्टिंग करने के बाद इसे हम चेक करके दिखाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को जो है भगा के मत देखिएगा, हो सके तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आपके पास भी ऐसे जले हुए फैन की कनेक्शन वायर टूट जाए तो कैसे कनेक्शन करनी है इस वीडियो के माध्यम से आप सीख सकते हैं। तो यहाँ दोनों वायर को हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देंगे, कनेक्शन कर लेंगे और इसमें जो है दोस्तों तीन वायर हम छोटा-छोटा ले लेंगे और इसकी वायर छील लेने के बाद इस दोनों वायर के साथ हम कनेक्शन कर देंगे और नीचे की ओर इस वायर को हम खींच लेंगे ताकि नई वायर हम सॉल्ड कर सकें अच्छी तरह से और लगा सकें। तो यहाँ हम एक दूसरे के साथ इसकी कनेक्शन इस तरह से कर लेंगे और नीचे की ओर वायर सबको हम खींचेंगे ताकि नई वायर इसमें लग जाए और जो पुरानी वायर है दोस्तों उसे हमें फेंक देनी है। तो देखते रहें दोस्तों वीडियो को, अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करनी है और वीडियो को लाइक करनी है। तो इस तरह से वायर, नई वायर को हम लगा लेनी है, इस तरह से स्टार्टर्स पे सेट कर लेनी है। सेट जो हो चुका है और यहाँ देख सकते हैं एक कनेक्शन जो है स्टार्टिंग की, जो कि हम इस तरह से पीसीबी पेपर से बाहर निकाल लेंगे और यहाँ अच्छी से साफ़ करनी है ताकि कोई भी गड़बड़ी नहीं करनी है, नहीं तो अगर वायर टूट जाए अंदर से तो इसकी जो कनेक्शन है दोस्तों करने में आपकी परेशानी हो सकती है। तो अच्छी तरह से करनी है। तो यहाँ दो वायर हम अच्छी तरह से साफ़ करके निकाल चुके हैं और दो वायर जो है यहाँ इस जगह निकल चुका है। तो ये पीसीबी पेपर जो है दोस्तों पूरा जल चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ हम अच्छी तरह से साफ़ सुथरा करके इस तरह से निकाल चुके हैं, दो लीड स्टार्टिंग की और दो लीड जो है रनिंग की। तो हमें चार पॉइंट इस पे देखने को मिल चुका है। और इस फैन की कनेक्शन अब कैसी करनी है वो भी हम इसी वीडियो में डिटेल्स में बताने वाली है।
तो सबसे पहले स्टार्टिंग और रनिंग एक एक पॉइंट को जो है हम रेड वायर के साथ कनेक्शन करेंगे और जो बचे हुए एक पॉइंट स्टार्टिंग की और एक रनिंग की, उसमें हम दोनों जो है सफ़ेद वायर के साथ कनेक्शन करनी है। तो दोस्तों कनेक्शन करने के बाद भी इस फैन को हम जो है पूरा फिटिंग करने के बाद इसकी हम चला के भी दिखाने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को भगा के मत देखिएगा। हो सके तो इस वीडियो को अगर पूरा देख लेते हैं तो आपके पास भी ऐसे जले हुए कनेक्शन वायर टूट जाए तो आप आसानी पूर्वक से भी रिपेयर कर सकेंगे। तो चलिए हम कनेक्शन करने की जो तरीके हैं वो भी हम बताएंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो को देखते रहें। तो ब्लेड की सहायता से हम जितने भी वायर की लीड निकाल चुके हैं सभी को हम साफ़ कर लेने हैं, जो कि हम इस तरह से साफ़ कर चुके हैं। और अब जो है दोस्तों पीसीबी पेपर एक एक करके छोटी छोटी पीसीबी पेपर इसमें हम डालने वाले हैं, डाल लेंगे और एक एक करके सोल्ड करके इसे कम्प्लीटली मल्टीमीटर से हम चेक करके दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को भगा के मत देखिएगा, वीडियो को अंत तक देखने की कोशिश कीजिए। तो हम इसमें भी एक सफ़ेद वायर पर भी हम पीसीबी पेपर डालेंगे, जो कि तीन नंबर की पीसीबी पेपर है, और इसमें सेट कर लेंगे। और सेट करने के बाद जो है अच्छी तरह से वायर को सोल्ड करके कम्प्लीटली इस तरह से हम रखेंगे। इस तरह से रांगा के साथ सोल्ड कर लेंगे अच्छी तरह से। और इस पेपर को जो है एक नंबर पीसीबी पेपर के साथ जो है वायर के साथ इसे अच्छी तरह से लगा लेनी है, ताकि जो वायर सोल्ड किया हुआ है दोस्तों वो कभी भी हिले ना और आपस में जो है शॉर्ट सर्किट भी ना हो जाए, कॉयल के साथ कनेक्ट कनेक्शन जैसे ना हो जाए। अगर बॉडी के साथ कनेक्शन हो जाए दोस्तों तो इसमें भी गड़बड़ी हो सकती है, वायर जल सकती है। तो इस तरह से ध्यान रखें और अच्छी तरह से फिनिशिंग करके ही काम करें, ताकि कभी भी जो है दोस्तों वायर आपस में टूटेगा नहीं और अच्छी तरह से जो है चलेगी भी। तो इस तरह से हम कनेक्शन सारी वायर को एक एक करके कम्प्लीटली कर चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ भी एक बचे हुए वायर जो था उसे भी हम सॉल्ड कर चुके हैं। अब जो है दोस्तों एक छोटी सी पेपर लेनी है और पेपर की सहायता और थोड़ी सी धागे लेने हैं और इस तीनों वायर के साथ अच्छी तरह से सॉल्ड करने के बाद हम धागे के साथ इसे बांधेंगे अच्छी तरह से, ताकि कॉयल के साथ जो है कनेक्शन कभी भी शॉर्ट सर्किट ना हो और वायर हिल हिले डोले ना, ताकि इस कॉयल के साथ ये चिपका रहे। तो हम एक छोटी सी जो है धागा अब लेनी है। इस तरह से एक धागा ले चुके हैं और इस कॉयल के साथ हम इस तरह से अच्छी तरह से टाइट करके बांध लेनी है, ताकि वायर कभी भी आपस में छूटे ना। और ऊपर की ओर अगर तो इस तरह से हम कम्प्लीटली बांध चुके हैं और आप देख सकते हैं ये कॉयल कम्प्लीटली फिनिशिंग हो चुका है। आप सबके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों इस तरह से धागे के साथ कनेक्ट कर चुके हैं। अब इसकी कैसे टेस्टिंग करनी है वो भी हम बताएंगे दोस्तों। चलिए हम मल्टीमीटर की सहायता लेंगे। तो हमारे पास एक डिजिटल मल्टीमीटर है जो कि हम कंटिन्यूटी पर हम इस मीटर को सेट करके रख चुके हैं। अब काला वायर एक रेड वायर के साथ कनेक्शन करेंगे और यहाँ सफ़ेद वायर पर हम टच करके देखेंगे तो इसमें हमें मल्टीमीटर पर जो है नंबर शो हो रहे हैं और इसमें भी नंबर शो हो रहे हैं दोस्तों। तो ये दोनों लीड पर हम अलग-अलग नंबर हमें दिखाई देता है, यानी कि ये कॉयल जो है दोस्तों पूरी तरह से सही है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम अभी नहीं है। तो दोस्तों अब इसकी जो है कम्प्लीटली हम सेट करने के बाद इसकी इसे हम स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं, इसे घुमा के दिखाने वाले हैं। तो चलिए उसे भी हम बॉडी के साथ कनेक्शन कर लेंगे और इसे चेक करके देखेंगे, इसे चला के देखने वाले हैं ये फैन किस तरह से चल रही है।
जो बॉडी है और नट, इसे भी टाइट करने के बाद हम लाइन दे करके देखेंगे इसमें।
तो दोस्तों हमारे यूट्यूब पर आपको फ़ैन से रिलेटेड और भी वीडियो देखने को मिल पाएगा।
तो दोस्तों बॉडी का जितने भी नट स्क्रू थे दोस्तों सारे कंप्लीट हो चुका है।
यूट्यूब चैनल पर आप जाके विजिट कर सकते हैं और जाके देख सकते हैं फ़ैन को कैसे रिपेयर करना है, टेबल फ़ैन, स्टैंड फ़ैन, जो भी जितने भी फ़ैन है दोस्तों हमारे एक ही चैनल पर आपको देखने को मिल पाएगा।
चलिए इस पर हम एक कैपेसिटर लगा के इसे ट्राई करके देखते हैं। तो दोस्तों फैन पर जितने भी वायर लगे हुए थे सभी को हम कनेक्शन करने के बाद हम इस तरह से इसे ट्राई करके देखेंगे।
और उम्मीद है दोस्तों हमारा दिखाया हुआ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया हो।
तो चलिए हम इसे बोर्ड के साथ कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद हम जैसे ही लाइन कनेक्ट करते हैं दोस्तों ये फैन पूरी तरह से क्लीन हो चुका है।
तो दोस्तों अब इसकी कनेक्शन हो चुकी है, अब चलिए हम टेस्ट करके देखते हैं। तो कनेक्शन हम जैसे ही इस पर देंगे दोस्तों ये फ़ैन घूम रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलता है।
इस पर जितने भी फॉल्ट थे सभी रिपेयर हो चुका है।
ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर कमेंट करना मत भूलिएगा।
तो दोस्तों ये दिखाया हुआ वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी हर वीडियो देखने को मिल पाएगा।
और ऐसे ही दिलचस्प से वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसा ही कंटेंट का वीडियो रोज़ देखने को मिल पाएगा।
तो दोस्तों ऐसा ही नए वीडियो लेकर के फिर से उपस्थित हो, तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
इसी के साथ मिलते हैं अगले नए वीडियो लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।